हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ते की रेसिपी, जिसे हम लौकी से बनाकर तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, आपने लौकी के पराठे, कोफ्ते और हलवा तो कई बार बनाकर खाया होगा, तो एक बार लौकी की इस नई रेसिपी को भी ट्राई करिएगा। यकीन मानिए आपको बहुत पसंद आएगी। और आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो लौकी का चटपटा नाश्ता बनाने के लिए यहाँ मैंने एक लौकी को इस तरह से काट कर अच्छे से छील लिया है। और अब हम लेंगे पानी से भरा एक बाउल और इसमें लौकी के टुकड़े काट कर डालते जाएंगे। लौकी को रफली मीडियम साइज़ के टुकड़ों में काट लेंगे और पानी में डालते जाएंगे, जिससे कि ये हवा के संपर्क में आकर काले ना पड़े और साथ ही साथ लौकी में जो हल्का सा चिकनापन होता है वो भी पानी से धुल जाए। फ्रेंड्स, इस रेसिपी की एक ख़ास बात यह भी है कि आप इसमें नरम या कड़क कैसी भी लौकी का इस्तेमाल कर सकते हैं, या जिसमें बीज आ गए हो या फ्रीज में तीन चार दिन से रखी हुई हो, उससे भी आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। इसके टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा। लौकी के टुकड़ों को पानी में अच्छे से धो लेने के बाद एक ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और साथ ही साथ एक से दो हरी मिर्च डालकर पहले इसे बिना पानी के ग्राइंड करेंगे। फिर ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा पानी डालकर स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। देखिए इस तरह का। लौकी का कोई भी बड़ा टुकड़ा इसमें नहीं रहना चाहिए, बस इस बात का ध्यान रखिएगा। और बाइंडिंग के लिए इसमें अब हम डालेंगे बेसन। तो पहले थोड़ा बेसन डालेंगे, फिर उसे लौकी के पेस्ट में अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे कि इसमें बेसन की कोई गांठें ना पड़े। फिर ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा और बेसन डालेंगे, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और साथ ही साथ दो बड़े चम्मच सूजी भी इसमें डाल देंगे, जिससे कि हमारा नाश्ता अच्छे से सेट हो जाए। फ्रेंड्स, सूजी डालकर मिक्स करने वाली क्लिप रिकॉर्ड नहीं हो पाई है, लेकिन आप इसमें सूजी ज़रूर से मिलाइएगा। स्वादानुसार नमक डालेंगे और एक चौथाई टीस्पून के बराबर हल्दी डालकर मिक्स करेंगे। इससे नाश्ते में बहुत अच्छा कलर आएगा। फ्रेंड्स, अभी तक हमने इस बैटर में जितनी भी चीज़ें डाली है उनकी क्वांटिटी लौकी के पेस्ट की क्वांटिटी पर डिपेंड करेगी, तो आप उस हिसाब से चीज़ें डाल लीजिएगा। देखिए, लौकी के इस पेस्ट को हमें इतना गाढ़ा रखना है और अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक चौथाई टीस्पून इनो पाउडर और इसे एक्टिवेट करने के लिए एक चम्मच पानी डाल देंगे। फ्रेंड्स, इनो की जगह आप बेकिंग सोडा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन्हें डालने से हमारा नाश्ता स्पॉन्जी और हल्का बनकर तैयार होगा। चम्मच को एक ही डायरेक्शन में घुमाते हुए इनो को बैटर में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद तेल से ग्रीस की हुई एक थाली या केक टिन में इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे।
स्पून से बैटर को पूरी सरफेस पर अच्छे से फैला लेंगे और एक बार टैप कर देंगे, जिससे कि इसमें कोई एयर बबल्स ना रहे। अब इसे कुक करने के लिए यहाँ मैंने एक कढ़ाई में स्टैंड और थोड़ा सा पानी डालकर उबाल लिया है और इसमें अब हम रख देंगे हमारे नाश्ते का बैटर। गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई पर रखेंगे और इसे ढककर पकाएँगे। पहले इसे हम पानी की स्टीम में पकाएँगे, फिर जब पानी ख़त्म हो जाएगा उसके बाद भी इसे थोड़ी देर और पकने देंगे। ऐसा करने से अंदर से ये फूला फूला और ऊपर नीचे से इसकी लेयर केक की तरह थोड़ी बेक हो जाएगी, जिससे इसे काटने में आसानी होगी और साथ ही साथ इसका टेस्ट भी बहुत बढ़िया आएगा। तो फ्रेंड्स, अब 10 से 12 मिनट के बाद देखिए कढ़ाई में बिल्कुल भी पानी नहीं बचा है और बैटर भी अच्छे से पक गया है। तो इसे अब हम कढ़ाई से निकाल कर एक स्टैंड पर रख देंगे और ठंडा होने देंगे। फ्रेंड्स, गर्मी के दिनों में इसे ठंडा होने में ज़्यादा टाइम लगता है, तो आप चाहे तो इसे फ़ैन की हवा में ठंडा कर लें या फिर थोड़ी देर के लिए फ्रीज़ में रख दें। और पूरी तरह से ठंडा होने के बाद इसे एक प्लेट पर डीमोल्ड कर लेंगे। अपनी पसंद के शेप और साइज़ में इसे कट कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे से इसके पीस कट रहे हैं और इसे देखकर कोई नहीं बता सकेगा कि इसे आपने लौकी से बनाया है। अब हम इसमें लगाएँगे एक टेस्टी और क्रिस्पी सा तड़का। तो इसके लिए गैस पर रखेंगे एक पैन या कढ़ाई और इसमें डाल देंगे करीब दो चम्मच तेल। तेल को फैलाकर अच्छे से गर्म करेंगे और उसके बाद तेल में डालेंगे आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा और दो से तीन हरी मिर्च कटी हुई। हिलाते हुए इन्हें तेल में क्रिस्पी होने तक भूनेंगे और फिर डाल देंगे थोड़े से करी पत्ते, सफ़ेद तिल, हींग और नमक डालकर एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और इस तड़के को कढ़ाई की सरफेस पर अच्छे से फैला लेंगे। फिर इस पर हमारे लौकी के ढोकले इस तरह से एक एक करके अच्छे से रख देंगे। गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और कढ़ाई को गर्म होने देंगे और ढोकले की नीचे की साइड को अच्छे से क्रिस्पी होने देंगे। फ्रेंड्स, जब ये नीचे की साइड से क्रिस्पी हो जाए तो इनकी साइड को स्पेचुला से पलट दीजिएगा और दूसरी साइड को भी इसी तरह से अच्छे से क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। और इसके बाद नाश्ते पर स्प्रिंकल कर देंगे थोड़ी सी लाल मिर्च और हरा धनिया। एक बार इसे अच्छे से टॉस कर लेंगे और एक सर्विंग प्लेट में नाश्ते को ट्रांसफ़र कर लेंगे। थोड़ा सा हरा धनिया, नमकीन सेव और टमाटो केचप डालकर इसे गर्मा गर्म सर्व करें।
देखिए, बहुत ही कम टाइम में टेस्टी और हेल्दी सा हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। इसे खाकर कोई नहीं बता पाएगा कि इसे आपने लौकी से बनाया है। फ्रेंड्स, इस नई रेसिपी को आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो नई नई रेसिपीज़ के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much for watching.